Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर सूट में बैक नेक गले की डिज़ाइन बनाना सिखाएंगे। यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग ली है और यहाँ पर गले की चौड़ाई तीन इंच रखेंगे और लंबाई हमें नौ इंच रखनी है। फिर हम यहाँ पर भी तीन इंच पर निशान लगाकर इस तरह से बॉक्स बनाएंगे और यहाँ पर हमें मटका शेप में निशान लगाना है, ठीक है। और यहाँ पर बी सेंटर पर भी निशान लगा देंगे और सेम इसी तरीके से दूसरी तरफ भी निशान को लगा देना है। और यहाँ पर एक इंच चौड़ी पट्टी रखेंगे तो यहाँ से कटिंग करेंगे। तो ये हमने गले की पट्टी कटिंग कर ली है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने सूट का अस्तर लिया है, तो इस पर हमें इस पेपर पेस्टिंग को चिपका लेना है। तो अब हम यहाँ पर मैन कपड़े को लेंगे और इसके ऊपर अस्तर वाले पल्ले को रखेंगे। तो हमने गले पर प्रेस लगा दी है, अब हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो मटका शेप में हमारा गला बना हुआ है, तो उसी शेप में हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से मैंने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर थोड़ा सा कपड़ा छोड़ के बचे हुए कपड़े की कटिंग करेंगे और इसमें हमें छोटे-छोटे कट लगा देना है। कट हमें इस तरह से लगाने हैं कि जो हमारी सिलाई है वो ना कटे। अब हम यहाँ पर इसको सीधा करेंगे और इसमें हमें सीधी तरफ से दाब सिलाई लगानी है। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से गले की डिज़ाइन बनाई है। तो कुछ इस तरह से मैंने दाब सिलाई को लगा दिया है, इसमें हमें पूरे में सिलाई लगा देनी है। अब हम यहाँ पर डिज़ाइन बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने तीन इंच चौड़ी पट्टी ली है, इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ से सिलाई लगाएंगे। फिर हम यहाँ पर घुमाकर इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने पट्टी को सिल लिया है, इसको सीधा करना है। तो कुछ इस तरह से मैंने सीधा कर लिया है और जो हमारी सिलाई है इसको बीच में रखेंगे। अब हम यहाँ पर सूट को लेंगे और इसके ऊपर हम यहाँ पर पट्टी को रखेंगे और रखने के बाद हम यहाँ पर प्लेट डालेंगे और बीच में सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह से छोटी-छोटी इसमें प्लेटें डालेंगे। सिलाई हमें बीच में लगानी है, ठीक है। तो मटका शेप में हमारा गला बना है, तो उसी शेप में हमें इस तरह से पट्टी की मदद से डिजाइन को बना लेना है।
यहाँ पर बची हुई पट्टी की कटिंग करेंगे। तो कुछ इस तरह से हमारी डिजाइन आई है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर इसको इस तरह से दोनों तरफ से फोल्ड करेंगे और सेम कलर का हमने धागा लिया है तो दोनों तरफ से हमें इस तरह से इसको फोल्ड करना है, ठीक है। और फोल्ड करके हम यहाँ पर एक टाँका लगाएंगे। फिर से हमें इस तरह से इस तरह से टाँका लगाना है और बीच में एक मोती लगा लेंगे। यहाँ पर हम बड़ा मोती लगाएंगे, आप चाहे तो अपनी पसंद का भी छोटा या बड़ा कोई सा भी मोती यहाँ पर लगा सकती हैं। यहाँ पर थोड़ा सा कपड़ा हमारा मोटा है तो इसीलिए दिक्कत हो रही है। और एक डिजाइन पर हमने मोती को टाँक लिया है, यहाँ पर इसको उल्टी तरफ से नॉट लगा देंगे, इससे हमारा जो मोती है वो और भी नहीं हिलेगा। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, फिर से डिजाइन को दोनों तरफ से इस तरह से फोल्ड करेंगे, टाँका लगाकर इस तरह से। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, दूसरी डिजाइन पर भी हमें अच्छे से मोती को टाँक लेना है, ठीक है। और पीछे की तरफ हम इसमें नॉट लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने दो डिजाइन के ऊपर मोती को टाँक लिया है। अब हम यहाँ पर सेम इसी तरीके से तीसरी डिजाइन पर भी मोती को टाँकेंगे। तो दोनों तरफ से पहले हमें इसको फोल्ड करना है। और फोल्ड करके हम यहाँ पर भी मोती को टाँक लेंगे। इसी तरीके से हमें चौथी डिजाइन पर भी मोती को टाँक लेना है।
तो इस तरह से देखिए मैंने पूरे में मोती को टाँक लिया है और यहाँ पर हमारी जो गले की डिज़ाइन है वो देखिए कितनी सुंदर से लग रही है। तो इसी तरीके से आप भी गले की डिज़ाइन बना सकती हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.